हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr P.S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों दोस्तों वीडियो बनाने के पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है Dr P.S Tiwari shorts. इसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आज हमारा Red Line Symptoms का वीडियो है। इस वीडियो में भी मैं आपको पहले की तरह कुछ दवाइयों का Red Line Symptoms बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली दवाई का नाम है Viscum Album. हालांकि Viscum Album बहुत ही अच्छी दवाई है। अगर नर्व कंप्रेस हो जाए, जिसको साइटिका होती है, उसके लिए Viscum Album दिया जाता है। लेकिन जो आज मैं Viscum Album का सिम्टम बताने जा रहा हूँ, उसमें क्या होता है, जिसको सांस फूलती है और राइट साइड में जाने से, राइट साइड सोने से बढ़ जाती है, जो डिस्पनिया है, अस्थमा है, राइट साइड में बढ़ जाती है, तो पेशेंट को मजबूर होकर लेफ्ट साइड में सोना पड़ेगा। तो ऐसे सिम्टम में आप जो है Viscum Album, Viscum Album mother tincture दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लगातार कम से कम एक महीना लीजिए, तो आपको जो राइट साइड में सोने से आपको दमा हो जाता है, आपकी ब्रीदिंग प्रॉब्लम बढ़ जाती है, आपको डिस्पनिया बढ़ जाती है। इस दवाई से आपकी ये प्रॉब्लम जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Carbo Veg और इसका एक Red Line Symptoms क्या है कि जब मौसम डैम्प रहता है तो हमको हमारी होर्सनेस बढ़ जाती है। डैम्पनेस में, वैसे नहीं, अगर ड्राई कोल्ड विंड है तब नहीं, मौसम अगर डैम्प है, मौसम में गीलापन थोड़ा, तो हमको ऑटोमेटिक होर्सनेस बढ़ जाती है। तो इसके लिए आपको लेना है Carbo Veg. Carbo Veg three X power में दो दो गोली दिन में तीन से चार बार चूसिए। आप लगातार कम से कम एक हफ्ता चूसिए, एक हफ्ता दस दिन आपका जो होर्सनेस डैम्प उधर से जो बढ़ जाता है वो ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Lachesis और इसका एक यूनिक सिम्टम क्या है, कोई लेडीज का मेनोपॉज ख़त्म हो गया, माने पीरियड ख़त्म हो गया, तो उसके बाद भी कभी-कभी उनको ब्लीडिंग होती है। ऐसे प्रॉब्लम के लिए, ऐसे मेनोपॉजल ब्लीडिंग के लिए आपको लेनी है Lachesis. Lachesis 200 पावर में चार चार गोली सुबह शाम लगातार आप लेते रहिए, क्योंकि मेनोपॉज में ब्लीडिंग नहीं होता है। मेनोपॉज में तो ब्लीडिंग बंद हो जाता है। आपका जो है तीन महीना तक ले लीजिए, आपका जो मेनोपॉज में जो ब्लीडिंग होती है वो ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Millefolium. Millefolium में क्या है, यह Millefolium ट्रोमेटिक हेमरेज के लिए बहुत बढ़िया दवाई है। अगर किसी को ट्रोमा हो जाए, चोट लग जाए, तो उसके लिए तो आर्निका दवाई है। लेकिन अगर ट्रोमेटिक हेमरेज है, माने कहीं पर चोट लग गई, ज़्यादा चोट लग गई और खून निकलने लगा, ब्लीडिंग होने लगी, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो Millefolium मदर टिंचर दस दस बूंद करके आधे आधे घंटे पर लेते रहिए, जब तक कि आपका ब्लीडिंग ठीक नहीं हो जाए। Millefolium ट्रोमेटिक हेमरेज की एक बहुत ही महान दवाई है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Causticum और इसका Red Line Symptoms क्या होता है कि खांसी कई तरह की होती है।
जो बलगम निकलता है हम लोग उसके ऊपर डिपेंड होकर दवाई देते हैं। तो कास्टिकम में जो बलगम निकलता है वो साबुन की तरह रहता है, साबुन के फेना की तरह रहता है। आप जो थूके पूरा फेन फेन हो गया। आप जो है Causticum 200 एक डोज हर तीन दिन पर लगातार लेते रहिए। आपका जो सोपी कफ है, आपका जो बलगम आपको निकलता है साबुन की तरह, साबुन के फेना की तरह, ये प्रॉब्लम आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Glonoine और इसका एक Red Line Symptoms क्या है, जब भी पेशेंट को हेडेक होता है पेशेंट अपना हेड को होल्ड करके रखता है। क्यों? क्योंकि उसको आराम मिलता है। कोई कोई पेशेंट तो दबाने से आराम मिलता है, लेकिन जो है Glonoine के पेशेंट को जब हेडेक होता है तो अपना हेड ही पकड़ के रखता है, होल्डिंग the head. तो ऐसे हेडेक के लिए आपको लेना है Glonoine. Glonoine 30 पावर में चार चार गोली दिन में तीन बार लगातार लेते रहिए, गोली में लीजिए इसको। हेड पकड़ने की सिम्टम जो हेडेक में होता है, ये प्रॉब्लम आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Natrum Mur. इसका एक खास सिम्टम है कि बच्चों में जो है मसल्स का जो है डेवलपमेंट रुक जाता है, arrested development of muscles in children, जिसको बोलते हैं हिरियमा डिजीज, माने उसमें मसल्स लॉस होता है, मसल्स बनता नहीं है। तो ऐसे सिम्टम में आपको देना है Natrum Mur. Natrum Mur six X power में दो दो गोली दिन में तीन बार लगातार दीजिए बच्चों को। अगर बड़ों को बीमारी है तो Natrum Mur 6x चार चार गोली दिन में तीन बार लगातार दीजिए। जो मसल्स का विकास नहीं हो रहा है, मसल्स का विकास होने लगेगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Kali Carb. Kali Carb हम ऐसे महिला पेशेंट को देते हैं जिनका पीरियड कई महीनों तक आता ही नहीं है, वो चाहे यंग एज की हो और चाहे प्री मेनोपॉज का हो। अगर पीरियड तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना पीरियड आया ही नहीं तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Kali Carb 200 पावर में हफ्ता में दो बार लगातार देते रहिए, पीरियड आ जाएगा, ब्लीडिंग आपकी आ जाएगी, आपका ब्लीडिंग नॉर्मल हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Sabina. Red Line Symptoms क्या है कि period flow in paroxysm, period होता है फिर रुक जाता है, फिर हुआ फिर रुक गया, और उसका जो ब्लड होता है ब्राइट रेड होता है, एकदम लाल चमकीला होता है। और सबसे बड़ी खास बात है कि सबाइना के पेशेंट में जॉइंट पेन रहता है। पीरियड का प्रॉब्लम तो है ही है कि पीरियड आया और गया, होता रहता है पीरियड, पीरियड पीछा नहीं छोड़ता है। लेकिन इसके साथ में अगर महिला को जॉइंट पेन है तो सबाइना, Sabina 30 दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लगातार तीन महीना तक लेते रहें तो उनका पीरियड भी नॉर्मल हो जाएगा और उनका जॉइंट पेन भी ठीक हो जाएगा, बशर्ते कि पीरियड के साथ में जॉइंट पेन मिक्स हो।
दोस्तों, अगली दवाई का नाम है बोरिक एसिड। बोरिक एसिड आपको देना है थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार। इसमें क्या होता है, किसी महिला पेशेंट में ड्राइनेस ऑफ वेजाइना होता है, किसी महिला पेशेंट में हीट ऑफ द वेजाइना होता है, किसी महिला पेशेंट में इचिंग ऑफ वेजाइना होता है। मैं आपको एक ऐसा सिम्टम बताने जा रहा हूँ जिसमें महिला को कोल्डनेस होता है। महिला बोलती है कि हमारे वेजाइना में लगता है बर्फ़ रखा हुआ है, कोल्डनेस ऑफ वेजाइना। ये बहुत ही यूनिक सिम्टम है बोरिक एसिड का। ये बहुत ही, इसके पेशेंट बहुत कम मिलते हैं और दवाई भी बहुत ही रेयर है। तो ऐसे पेशेंट को जो शिकायत करें कि हमारा वेजाइना बर्फ़ की तरह ठंडा है, हमेशा ठंडा रहता है, तो ऐसे पेशेंट को बोरिक एसिड, ऐसे महिला पेशेंट को बोरिक एसिड थर्टी पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लेते रहें जब तक कि उनका वेजाइना नॉर्मल कर देगा। तो दोस्तों, आज मैंने आपको कुछ दवाइयों का Red Line Symptoms बताया। अगर आपको ट्रीटमेंट करना है तो आप हमको WhatsApp में मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आशा है आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।